हुआ है वेलकम तो माय यूटूब चैनल सात्विक हॉम्स मैं आपका फ्रेंड दोस्त जेपी आदम आज मैं आपके लिए लेक्या हूं 263 स्क्वेरिया बिल्डर फ्रोर टू साइडिड ओपन साइड में पार्क है बहुत ही बड़े प्राइम लोकेशन है तो देरी ना करते मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए और मैं आपको पुरा इसका स्पेसिफिक बताता हूं कीचन का जो साइज है 9.11 नो बाई 11 का है ड्राइंग रूम जो अपना है वो तेहरा बाई 10 का डाइनिंग एरिया 10 बाई 12 का और लोबी एरिया भी 10 बाई 21 का जो इसमें वाश्रूम है वो साथ बाई 8 के हैं और सैकिन है 8 बाई 6 का और एक और है जो साथ बाई 8 का है तो देदी ना करते हूं मैं आपको पूरा ले आउट समझाता हूं पर अगर अभी तक किसी ने मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज वो कर प्लीज वो करते हैं कि में डूर एंट्रेंस है कि देखिए कि बेल के लिए बेल भी है और साथ में हैंडल एक गनेश जी का बहुती प्यार यह देखिए जो के लिए काम करता है आई विजन है डोर आउटराइट का इलिए आप देख सकते हूं सामने अपना ड्राइंग रूम में देखिए बहुत ही प्यारा यह अपनी पूरी लॉबी यह अपना बुद्धा का स्टोरेज है डाइनिंग एरिया तो फ्रेंड्स में आपको ले आउट सम्झाता हूं सबसे पहले स्पैसिफिकेशन तो मैंने आपको बताई दी है यह अपन ओपन केचेन है डाइनिंग एरिया है फर्स्ट बैट रूम ड्राइंग रूम सेकेंड रूम थर्ड रूम और यह पॉर्डर रूम आपका तो चलते हैं सबसे पहले आपको ड्राइंग रूम दिखाता हूं यह देखिए अपना ड्राइंग रूम वूडन की फ्लोरिंग है वॉल पेपर है यह देखिए विंडो क्लोजर्स हैं फॉल टेबल्स साथ में आपका पार्क व्यू है पूरी ग्रीन बैग देखिए इस पोर्ट स्लाइट लगई है साइट में वूडन पैनलिंग का काम क्या वाउपर देखिए निष्ए सारे खीज़न लगए है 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 सारे रूमस में है f集 लगए हुए है एलिंट के सुचीज है और से अफ्यूल काम ब्रॉंडड एपूरी स्पैसिफिकेश्फिकेश्यों में बीच में बता दूँआ साथ में आपको प्राइज भिदाऊंगा इसका सुटेबल प्राइज लोकेशन पर छोटे शोटे ऐलिमेंट्स रखे हैं जगे जगे पर यह देखिए फ्लोर पूर देखिए क्या फील आ रिया रिया की पूरी आईए फर्स बैडरूम की साथ चलते हैं यह अपना फर्स बैडरूम की देखिए पूरा देखिए पांच एसी लगा रखे हैं डैकन की जो की पूरे एक दिन ब्रांडेट काम क्या हुआ हर जगे बारा बाई साड़े तहरा का मैंने आपको बेडरूम बताया था है देखिए सामने पूरी वाल पे देख पा रहे हैं तो टीवी पैनल का काम क्या हुआ है यह देखिए ड्रेसिंग अरिया सामने वोट्रोब्स है फॉर सेक्शन की अटेच वोश्रूम साथ भायाट का पूर सेक्शन वोट्रोब्स पूरी वाइट वोश्रूम देखिए ड्रोर्स हैं पूरी पूरा साथ भायाट का पूरा वोश्रूम है इस पर भी लाइट का क्राम होना है करेक्शन सोने वाश्रूम देखिए किपका श्टार लिश्रित हो गॉर्डन स्ट्रिप्स के साथ क्राम क्या हुआ हुआ है सामने कीचन दिखा तो आपको यह अपना डैनिंग एरिया है डैनिंग एरिया दस भाई बारक है पूरा और कीचन है तेरा भाई दस की पूरी नहीं स्वारी नो भाई ग्यारा की इस पोट्स लाइट देखिए वाइट नैनो स्टॉन है पूरा ब्रांडेड हैंड मेंडे डबल सिंक्स हैं जैग्वार की फिटिंग सें हिंद वेयर का चिमनी और हॉब है फोर बर्णर होब देखिए पूरी यह देखिए डबल डोर फ्रीज का स्पेस लगाया हुए यहां पर यह पूरी पैंट्री अपनी सामने ही एसी डाइनिंग रूम में यह अपना पूजा का स्पेस कर सकते हैं आप इसको यह कुछ अपने टॉफी यह कुछ अपना इस आइटम्स लगा सकते हैं आपर वीडियो डॉर बैल है गोद्रेज की फिटिंग सारी कीचन में भी गोद्रेज की है सॉफ्ट क्लोजर के साथ मोडेल कीचन यह अपना पॉडर रूम यह देखिए अगें इसके अंदर भी गोडन डिजाइन में वाशे लिशाल है अई रूम की साथ चलते हैं यह अपना साइक बैरूम एसी इन बिल्ड है पांच एसी हैं पूरे फ्लोर्स के अंदर पूरी ड्रोर्स वाइडर ड्रेसिंग पीस आते हैं इसके फॉर सक्षन वाट्रोब्स है साइड में विंडो है पार्क फेसिंग ब्लिंक्स लगे हैं यह देखिए मैट फिनिशिंग में वाट्रोब्स सनमाइका पूरी उपर तक वाट्रोब्स है होती बढ़िया यह अपना ड्रेसिंग देखिए गोद्रेज के डोलोक्स है देख पा रहे हैं तो यह देखिए प्रास के अंदर एलेंटी के शिटीजन सामने ही अपना टीवी पैनल है इसमें बहुत ही बड़े ले आउट है पूरे फ्लोर में कोई कहीं भी किसी चीज की कोई दिक्कत नहीं लगी मेरे को हाइट वाइट को लेकर देखिए पूरा एकदम जिसको लविश कहते है एकदम भई हाँ वाव फीलिंग आती है और जीटी वेवस आती है एकदम से वह फ्लोर साही है यह अपना थर्ड बेडरूम यह सी तो मैंने आपको बताई दिया है स्वोट्स लाइट के साथ है पूरा साइडों में गूडन पैनल है मिंका काम किया हुए है है सामने ही इपना टीवी पैनल स्टैलिश ग्रे टेक्च्चर और वाइट की कॉंबिनेशन के साथ हुआ को चूटाससय ऐलिमेंट जोड सरक्खा वैए पूरी वाइट वाडॉब्स पिनाई जी है प्यूर सेक्शन की वाडरूब्स है सामने ही ड्रैसिंग कि पर अपर दक बेट अपर देखिये तू सेक्शन की वाडरोब्स देखिये कितनी वाइड है तू तू सेक्षिन की वोर्टोप्स है, फौर सक्षिन होगे टोटल, मैट फिनिशिंग में सनमाइका है, अटैच वाश्रूम, रिंशावर है, हर्जिवें स्टैलिश वाश्वेशिन सा अखियो है, मैट फिनिशिंग, अगर किसी ने मेरे चान को अगर लाइक है और सब्सक्र भी वो कर दीजिए, बहुत महनत लगती है आपके लिए एक प्रोपर्टी लाने में, यह देखिए, सामने वॉल बेपर कितना स्टैलिश एक दम, तो फ्रेंड्स फिर मिलेंगे एक नई प्रोपर्टी पर नई वीडियो के साथ, थैंक यू,